अब अगर आपको कोई जॉब क्यूरी आती है फ्री लांसिंग वेब साइट से या कोई और क्लाइंट as a consultant आपको अप्रोच करता है और आपको कहता है कि भाई मुझे ना digital advertisement के लिए बंदा चाहिए तो क्या आप वो काम कर सकते हैं तो आपका अगला सवाल जो आपने उसे पूछना है कि किस तरह की digital advertisement आपने बनवानी है यानि कि type of the advertisement क्या होगी इश्तिहार की कौन सी type होगी दोस्तो इस session के अंदर मैं आपको चार different types के बारे में बताऊंगा जो सबसे ज्यादा common है digital environment पे तो आए थोड़ी सी नजर डालते हैं कि वो कौन कौन सी ads हैं जो digital environment में exist करती हैं पहली जो most common ad है वो है search ad यह search ad basically वो ads होती है कि जब आप Google पे जो उपर search बाहर आ रही होती है उसमें कुछ type करते हैं को वर्ड type करते हैं यानि कि आपने Google Advert को कहा कि हम आपको इतने पैसे देंगे और जब भी कोई hotel type करे या hotel in lahore type करे तो हमारे hotel की website सबसे उपर आ रही हो यह text form में होती है और इसको हम search ads कहते हैं search engine optimization का आपने अक्सर नाम सुना होगा और वो बड़ा clearly search ads के साथ associate होता है search engine optimization का मकसिद यही है कि जब भी कोई आपकी website के बारे में या आपकी website से related किसी keyword के बारे में लिखे तो आपकी advertisement सबसे उपर आए organically naturally हो रहा होता है लेकिन जब search ads के आप पैसे देते हैं Google AdWords को तो यही काम Google आपके लिए कर रहा होता है और आपके advertisement user के सामने दिखा रहा होता है in the form of search ad इसे आगे चलके अगर हम देखें तो अगली type of advertisement है display ads display ads को असान लफ़ों में explain अगर मैं करूँ तो जब भी किसी आप website को visit करते हैं तो आपके right ये left ये top ये bottom पे एक picture नजर आ रही होती है आपको जो in the form of ad होती है ये वो ads होती हैं कि जो companies Google को कहती हैं कि अपनी affiliated websites के ओपर appear करवाएं affiliated websites कौन सी होती है ये वो तमाम websites हैं कि जो Google search engine पर exist करती है तो Google उन websites पे जाता है उनसे permission लेता है permission लेके आपकी दी हुई picture को यानिके display ad को appear करता है उनकी website के ओपर इनको हम कहते हैं display ads, तीसी type of ads है social ads, social ads appear होती है social networking platform पे Facebook के ओपर, Twitter के ओपर, LinkedIn के ओपर और ये ads की सबसे बड़ी drawback ये है कि सवाए social media platforms के ये ads किसी और जगा अपीर नहीं होती है लेकिन चुके social media भी बहुत बढ़ चुका है और उसकी reach बहुत बढ़ चुकी है तो इसे विज़ा से इन ads की importance भी बहुत बढ़ती जा रही है Traditionally हमारे पास textual ads होती थी search ads के तोर पे या display ads हुआ करती थी जो static picture जो websites के ओपर लगा करती थी Social ads से आगे चलके देखें तो last type जो बड़ी common है वो है video ads की Video ads अगर मैं आपसे question बूच हूँ तो video ads ज्यादा तर कहां चलती है यह external websites पे भी चल रही होती है लेकिन इनका सबसे ज्यादा जो ratio है ads को चलाने का वो है YouTube के उपर क्योंकि user सबसे ज्यादा YouTube पे है इसी विज़ा से ads भी ज्यादा YouTube पर रिपोस्ट हो रही होती है यह जो तमाम advertisement है सवाए social ads के वो हो रही होती है Google के platform को use करके जो आगे चलके software के तोर पे हम सीखेंगे भी तो दोसो इस session के अंदर मैंने आपको चार different किसम की इश्तेहरात और advertisement के बारे में बताया तो आगे चलके वह वो consultancy की job हो या आपके महले के अंदर छोटा सा business है और वो आपसे digital marketing की job करवाना चाहरा हो या free lancing की कोई job हो तो आपने हमेशा पूछना है कि कौन सी advertisement है जो आप मुसे करवाना चाहरे है क्योंकि video advertisement पे जितना time आपका लगेगा जुरूरी नहीं कि display advertisement पे उतना आपका time लगे तो इस सारे knowledge को जहन में रखिए और अगले sessions के अंदर इन knowledge को apply कीजिए और मजीद सीखिए